चलिए देखिए, देखो बेटा, तो ध्यान से सुनो, जैसे आपने जो है ये आपके पास सर्कुलर ट्रैक बने हुए हैं, दो सर्कुलर ट्रैक हैं, <clears throat> दो बच्चे यहाँ पे दौड़ रहे हैं, ये ए है बच्चा और ये क्या है, बी बच्चा है। समझ में आया ना? इसकी स्पीड भी ओमेगा है, इसकी स्पीड भी क्या है, ओमेगा। तो टी समय पर, कितने समय पर, मान लो ये समय यहाँ से यहाँ तक का कितना है, टी है, तो टी समय पर बेटा अपन ने पढ़ा है omega equal to theta upon T, बोलो हाँ, तो थीटा इक्वल टू कितना, omega T, theta equal to कितना, ओमेगा टी। तो बेटा यहाँ पर इस बिंदु पर ए पर चलने के लिए बोलो कितना कोण बनाएगा ये, ओमेगा टी। अच्छा, इसका कोण ज्यादा होगा कि कम होगा कि उतना ही होगा? उतना ही होगा। मतलब कोणीय विस्थापन क्या होता है, सेम। कोणीय विस्थापन क्या होगा, मगर कोणीय विस्थापन तब सेम होगा जब कोणीय वेग समान हो। जब क्या हो, कोणीय वेग। अगर मान लो यहां पर मिश्रा बहुत तेज से दौड़ रहा है तो उतने ही समय में, टी समय में, यानी कि 10 सेकंड में मिश्रा बहुत आगे निकल गया, मान लो यहां निकल गया, बोलो हाँ या ना। तो अब देखो भैया, इसका टी का तो हो गया ओमेगा टी, इसकी रफ्तार मान लो ओमेगा वन, कितनी मान ली, क्योंकि एक ही थी ओमेगा वन, और मिश्रा की रफ्तार क्या है, ओमेगा टू। तो टी समय में ही मिश्रा कहां पर पहुंच चुका है, ओमेगा टू टी। कोण देखो, हाँ या ना, क्योंकि पहला वाला कोण क्या है, ओमेगा वन टी, और बाद वाला कोण क्या है, मतलब पहले वाले का ए बिंदु का, ये जो ए बिंदु यहां पर पहुंचा है, ए बिंदु का कला, ए बिंदु की कला, ए बिंदु की कला टी सेकंड पर, टी सेकंड पर कला को बोलते हैं तात्क्षणिक कला। क्या बोलते हैं, तात्क्षणिक कला। कितना होगा, फाई वन बराबर ओमेगा वन टी। बोलो आया समझ में। दूसरा, टी समय पर, उतने ही समय पर बिंदु बी की तात्क्षणिक कला फाई टू बराबर कितना हो गया, ओमेगा टू। दोनों के बीच में अंतर है कि नहीं है, है ना। तो भैया अब निकलेगा कालांतर, क्या निकलेगा, तो कालांतर बराबर डेल्टा फाई बोले तो phi two minus phi one omega two T minus omega one T. आया समझ में? <coughs> क्लियर हो गया अभी? तो ये कहलाता है कालांतर। क्या कहलाता है? अब आपने देखा वोल्टेज और करंट के केस में दोनों एक साथ शुरू हुए, हाँ या ना, दोनों एक साथ खत्म हुए, हाँ या ना, तो इनका कालांतर कितना है? मतलब प्योर रेजिस्टिव सर्किट में, शुद्ध प्रतिरोधी परिपथ में वोल्टेज और करंट, धारा और वोल्टेज दोनों समान कला में होते हैं, हाँ या ना।